नमस्कार दोस्तों, SSC CHSL आज 14 october 2020 का जो है nd shift का एग्जाम अभी जस्ट जस्ट अभी कंप्लीट हुआ है और चलिए हम यहाँ पे उसका Paper Analysis लेके आते हैं, आपके लिए डिस्कस करते हैं सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को। नमस्कार, मैं कपिल मित्तल आप लोगों का स्वागत करता हूँ हमारे चैनल CompetitionTimes पे। और जो भी लोग हमारे चैनल पे नए हैं फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों, बेल आइकन को भी दबा दीजिए जिससे इस तरीके के महत्वपूर्ण वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलते रहें। चलिए आगे बढ़ते हैं बिना समय गवाए। और दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ महत्वपूर्ण मैं बता देता हूँ, कल के तीन वीडियोज़ जो हैं और आज के मॉर्निंग सेशन का जो First Shift का पेपर है उनके वीडियोज़ भी हमने यहाँ पे डाल दिए हैं और आप उसमें हमने गहन विश्लेषण और जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं उन क्वेश्चन से रिलेटेड वो सारे सब हमने डाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो आज के इसमें पेपर में आया है वो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस हरिपुर अधिवेशन 1938 के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों 1938 में ये सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष थे कांग्रेस के, और इसको याद रखना। और ये बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाले क्वेश्चन है, ये आगे वाले आगे आने वाले पेपर्स में भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है बिहार का चंपारण आंदोलन गांधी जी के नेतृत्व में कब शुरू हुआ? तो दोस्तों ये 1917 में हुआ था और ये किसान आंदोलन था। हाल ही में जनवरी 2020 में किस देश के प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया? तो दोस्तों यहाँ पे जनवरी 2020 पूछा है। इस्तीफा तो और भी महीनों में दिए गए हैं प्रधानमंत्रियों द्वारा, लेकिन जनवरी 2020 में श्रीलंका के राष्ट्र प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दिया है। वहीं बात करें कि किस देश के प्रधानमंत्री द्वारा हाल ही में इस्तीफा दिया गया है, तो दो, दोस्तों यहाँ पे स्वास्थ्य कारणों से जापान के प्रधानमंत्री हैं शिंजो आबे, इनके इनको जो है लीवर में किडनी में कोई समस्या हो गई थी तो उसकी वजह से रेयर डिजीज़ थी, इसकी वजह से इन्होंने यहाँ पे इस्तीफा दे दिया है। अगला क्वेश्चन, सेलेस्टियल बॉडीज पुस्तक के लेखक कौन हैं और जिसने वर्ष 2019 का बुकर प्राइज जीता है? तो दोस्तों इसको याद रखना, सेलेस्टियल बॉडीज ये पुस्तक है, नोवेल है और इसको इसके राइटर को जो है इस पुस्तक पर 2019 का बुकर प्राइज मिला था। और ये हैं ओमान की लेखिका हैं, ये महिला हैं, महिला लेखिका जोखा अलहर्ती, इसको नाम को याद कर लेना, बार बार पूछा जाएगा। क्यों? क्योंकि ये बुकर प्राइज से हर एग्जाम में लगभग एक क्वेश्चन फिक्स रहता है। और यहाँ पे 2019 के लिए प्रतिष्ठित मान बुकर पुरस्कार अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए इन्हें चुना गया। मान, इसको मैन भी बोल देते हैं और मान भी बोल देते हैं, मान बुकर। ये बेसिकली इस मान इंटरनेशनल द्वारा ये प्रायोजित है, इसीलिए मान बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार इसे बोला जाता है। जोका अलहर्ती को उनकी किताब सेलेस्टियल बॉडीज़ के लिए सम्मान दिया गया है और अलहर्ती ने यह पुरस्कार जीतकर ओमान में इतिहास रच दिया है। वो यहाँ की पहली महिला हैं। ठीक है, नेपाल से इनमें से किस भारतीय राज्य की सीमा नहीं लगती है? तो दोस्तों यहाँ पे जो ऑप्शंस दे रखे थे उसमें ये पूछा गया है, लेकिन यहाँ पे हम ये लिख रहे हैं कि इन इन राज्यों से जो है सीमा लगती है, ठीक है। तो यहाँ पे इन सबको आप याद रखना, इन राज्यों से नेपाल की सीमा लगती है। तो इनमें से जो भी आपके फेरबदल करके क्वेश्चन अगर आ जाता है तो आप उसका आंसर कर देना। यहाँ पे जनवरी 2020 में भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य वनडे इंटरनेशनल सीरीज में तीसरे मैच में मैन ऑफ द मैच किसे चुना गया है? तो दोस्तों यहाँ पे प्लेयर ऑफ द सीरीज जो है विराट कोहली हैं और मैन ऑफ द मैच जो है, प्लेयर ऑफ द मैच या मैन ऑफ द मैच जो है ये रोहित शर्मा हैं, ठीक है। और वहीं बात करें BBC sports personality of the year 2019 किसे मिला है? तो इंग्लैंड के क्रिकेटर हैं बेन स्टोक्स, तो इनको मिला है। इसके कंट्री जो है इंग्लैंड, ये याद रखना। और पूंजीवादी अर्थव्यवस्था से एक क्वेश्चन आया था दोस्तों। यहाँ पे पूंजीवादी अर्थव्यवस्था क्या होती है? जहाँ पे कोई भी सोशल एस्पेक्ट नहीं होता, मतलब आपकी जेब में पैसे हैं तो आप बाजार में जाके सामान खरीद सकते हैं और बाजार, ये बाजार आधारित अर्थव्यवस्था होती है। क्या होती है? बाजार आधारित आधारित अर्थव्यवस्था होती है। बस इतना आपको मोटा मोटा पता रहना चाहिए, ठीक है। और वहीं चलिए आगे बढ़ते हैं। पासपोर्ट इंडेक्स में पहले स्थान पर कौन सा देश है? तो इसमें जापान है। जापान जो है पासपोर्ट इंडेक्स में पहले स्थान पर आया है। वहीं बात करें शिवालिक पहाड़ियों को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो शिवालिक पहाड़ियों को प्राचीन काल में माणक पर्वत के नाम से भी जाना जाता था। और शिवालिक का शाब्दिक अर्थ है भगवान शिव के तांत्रिक, ठीक है। तो यहाँ पे शिवालिक पहाड़ी तो ये हो गई। और वह कौन सा डिवाइस होता है जो एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में कन्वर्ट करता है? तो दोस्तों यहाँ पे एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर होगा। एनालॉग से डिजिटल में कन्वर्ट करना है तो एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर, ठीक है। सीधा सा है, बहुत ही सिंपल है। अगला है, ऐसे ही यहाँ पे अगर क्वेश्चन आता है डिजिटल से एनालॉग में कन्वर्ट करने के लिए, तो यहाँ पे digital to analogue converter, DAC converter, ठीक है। कौन सा स्पोर्ट्स खिलाड़ी है जो कुश्ती के खेल से संबंधित नहीं है? तो यहाँ पे दोस्तों आप आपको कुश्ती के कुश्ती खेल से रिलेटेड जो भी खिलाड़ी हैं उनके नाम पता होंगे, तो आप क्वेश्चन में देख के, और आप जो है यहाँ पे कुश्ती के जो भी खिलाड़ी हैं उनके विषय में आप पहले से ही अगर देख के जाएंगे तो आप आपको फ़ायदा रहेगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा किसके द्वारा लिखा गया था? दोस्तों ये सबको पता होना चाहिए, मोहम्मद इकबाल द्वारा ये गीत जो है, ये लाइनें हैं, ये रची गई थी इनके द्वारा। आगे महाभियोग की प्रक्रिया के तहत किसको उसके पद से हटाया जा सकता है? तो दोस्तों यहाँ पर भारत के राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है, सुप्रीम कोर्ट के हाई सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जो जज होते हैं उनको हटाया जा सकता है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है उनको हटाया जा सकता है। ये हाई डिग्निटरी पोस्ट हैं तो इनको जो है महाभियोग की प्रक्रिया द्वारा हटाया जा सकता है। और एफआईएच हॉकी टूर्नामेंट से संबंधित दोस्तों एक प्रश्न पूछा गया है, तो आप हॉकी और एफआईएच से रिलेटेड यहाँ पे जो है टूर्नामेंट हुए हैं उनकी आप जानकारी ले सकते हैं, इनसे खिलाड़ियों को देख सकते हैं किस किस ने इसको जीता है और कौन मैन ऑफ द मैच रहा, कौन मैन ऑफ द टूर्नामेंट रहा, इस तरीके के। चलिए आगे बढ़ते हैं। महामहिम राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी राष्ट्रपतियों की जो लिस्ट है उसमें कौन से क्रम पर राष्ट्रपति बने हैं? तो ये चौदहवें राष्ट्रपति हैं भारत के, फोर्टीन्थ नंबर पे इनका नाम आता है लिस्ट में। आगे बढ़ते हैं। वर्तमान समय में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त वर्तमान समय में सुनील अरोड़ा हैं। और चुनाव आयुक्त ये ये कौन है? ये मुख्य चुनाव आयुक्त हैं chief election commission, chief election commission. और ये जो है राजीव कुमार, ये इलेक्शन कमीशन है। और ये सुशील चंद्रा जो है ये भी इलेक्शन कमीशन है। ठीक है, तो यहाँ पे जो हमारा चुनाव आयोग होता है उसमें तीन सदस्य होते हैं, एक मुख्य चुनाव आयुक्त और दो इलेक्शन कमीशन। वन सीईसी होता है, CEC plus EC plus EC, इस तरीके से तीन मेंबर होते, टोटल तीन होते हैं। मोहिनीअट्टम लोक नृत्य किस भारतीय राज्य का लोक नृत्य है? तो दोस्तों मोहिनीअट्टम आपको याद रहना चाहिए, केरल का जो है अर्धशास्त्रीय नृत्य शैली है और यह महिलाओं द्वारा की जाती है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, अर्धशास्त्रीय नृत्य शैली है। ठीक है, तो इस तरीके से भी क्वेश्चन आ सकता है। फोटोग्राफी प्रक्रिया में मुख्य रूप से कौन कौन से रंग उपयोग में लाए जाते हैं? तो दोस्तों यहाँ पे रेड है, ग्रीन है और ब्लू है, आरजीबी, इस फॉर्मूले को याद कर लेना, आरजीबी। ठीक है, कौन सा ब्लड ग्रुप वाला व्यक्ति सभी प्रकार के ब्लड ग्रुप को ग्रहण कर सकता है? तो दोस्तों यहाँ पे ये इसका आंसर है ए बी प्लस, और ये कैसे होता है ये मैं बता देता हूँ। यहाँ पे एंटीजन होते हैं, एंटीबॉडी एंटीजन, तो यहाँ पे ए वाले में ए होता है और बी वाले में बी होता है, ए बी प्लस में जो है ए प्लस बी प्लस ये सब होते हैं, ये सब तरीके के ले सकता है। ठीक है, और दे कौन सकता है? वो ओ माइनस वाला, ओ माइनस वाला सबको दे सकता है, ये यूनिवर्सल डोनर कहलाता है, यूनिवर्सल डोनर। ठीक है, तो इस तरीके से जो है आपसे क्वेश्चन आए तो आप इसे अटेम्प्ट कर सकते हो। विद्युत का सबसे अच्छा चालक कौन सा होता है? तो दोस्तों यहाँ पे वैसे तो यहाँ ऑप्शंस जो दिए गए हैं उनमें चांदी है, लेकिन अगर यहाँ पे सोना भी दे रखा होता तो यहाँ पे सोना जो है ये नंबर वन पे आएगा, नंबर टू पे चांदी आती है और उसके बाद तांबा आता है। ठीक है, ये तांबा जो है नंबर थर्ड पे आता है। तो आप ये सीक्वेंस अपने ऑप्शंस देख के यहाँ पे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हो। और विशेष ध्यान रखना दोस्तों, यहाँ पे डायरेक्ट केवल रटके ही नहीं जाना है और चीज़ों को समझते हुए करना है। नेपाल को भूटान से भारत का कौन सा राज्य अलग करता है? तो दोस्तों यहाँ पे ये नेपाल है, ये भूटान है और यहाँ बीच में जो है ये आपका सिक्किम पड़ जाता है। ठीक है, तो ऐसे, और ये इधर पूरा ये ऐसे इंडिया है, इधर अरुणाचल है। ठीक है, संयुक्त सैन्य अभ्यास आयरन यूनियन किन दो देशों के मध्य होता है? दोस्तों ये आयरन यूनियन ये यूएसए और यूएई इन दो के बीच है, यू यू याद रखना, और ये यूनियन, ठीक है। और यहाँ पे संयुक्त संयुक्त सैन्य अभ्यास इंद्र, ये है इंद्र, ठीक है। तो ये इंद्र नहीं है, इंद्र है, किन दो देशों के मध्य होता है? तो दोस्तों ये जो है भारत और रूस के जो तीनों सेनाएं हैं उनका एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है। तो दोस्तों यहाँ इंपॉर्टेंट ये है, भारत और रूस के सेनाओं के बीच है। दूसरी चीज यहाँ पे तीनों सेनाओं का ये संयुक्त अभ्यास है, ठीक है। और इसको हम अभ्यास इंद्र 2019 के नाम से जानते हैं। तो ये 10 से 19 दिसंबर 2019 को हुआ था। और कहाँ हुआ था? ये झांसी के बबीना में हुआ था। और ये झांसी बबीना कहाँ पड़ता है? उत्तर प्रदेश में। इसके अलावा ये पुणे और गोवा में भी आयोजित होगा, ठीक है। और ये अभ्यास का ग्यारहवां संस्करण है। वहीं बात करें कि एसबीआई के चेयरमैन, वर्तमान चेयरमैन, तो यहाँ पे ऑप्शंस के हिसाब से रजनीश कुमार। और मनुष्य वा, वायुमंडल के किस परत में रहता है? तो दोस्तों यहाँ पे ये क्षोभ मंडल में रहता है, स्ट्रेटोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक है। तो याद रखना हम स्ट्रेटोस्फीयर में रहते हैं जो सबसे निचली परत है, और कई सारी <clears throat> सॉरी ट्रोपोस्फीयर, दोस्तों यहाँ पे ये ट्रोपोस्फीयर है, ठीक है। इसके ऊपर स्ट्रेटो होता है और इसके ऊपर मीजो होता है। इस तरीके से ये कई सारी लेयर होती हैं। तो ये पहली लेयर जो है ये ट्रोपोस्फीयर, ठीक है। अगला है इनमें से सबसे प्राचीन सड़क कौन सी है? तो दोस्तों यहाँ पे कई सारी सड़कें दे रखी होंगी। तो यहाँ पे भारत में अगर हम बात करें तो यहाँ ऑप्शंस के हिसाब से कर लेंगे। वैसे अगर प्राचीन यहाँ पे राजमार्ग की बात की जाए तो यहाँ पे शेर शाह सूरी मार्ग आप याद रखना, शेर शाह सूरी मार्ग, ठीक है। और जनरली यही पूछा जाता है पेपर्स में, और इसी को बाद में जो है ये नेशनल हाईवे वगैरह में कन्वर्ट कर दिया गया, ठीक है। पीएम मोदी पर आधारित फिल्म के निर्देशक का नाम, तो दोस्तों यहाँ पे आपको पता होगा हमारे जो प्रधानमंत्री हैं, प्रिय प्रधानमंत्री मोदी जी, तो उनके ऊपर एक मूवी बनी थी उनके जीवन के ऊपर, और उसके जो डायरेक्टर थे वो उमंग कुमार, और जो उसमें एक्टर हैं वो एक्टर हैं विवेक ओबराय। तो ये आपको याद रखना है, उमंग कुमार और विवेक ओबराय, ठीक है। द्वारकाधीश मंदिर किस नदी के किनारे पर स्थित है? दोस्तों ये गोमती नदी के किनारे पर है, और ये मंदिर जो है ये भगवान कृष्ण को ये डेडिकेटेड है, मतलब भगवान कृष्ण का ये मंदिर है। तो ये आपको पता होना चाहिए। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। और यहाँ पे हम nd shift का जो जीके के सॉल्यूशंस का एक एनालिसिस है वो भी हम लेके आने वाले हैं अगले वीडियो में, तो तब तक इंतज़ार कीजिए और हमारे अन्य वीडियोस का यहाँ पे जो है आनंद लीजिए और उनसे अपना ज्ञानवर्धन कीजिए। और मैं कपिल मित्तल आप लोगों का यहाँ पे स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ जिन लोगों ने हमारे वीडियो को पूरा पूरा देखा और जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे इस तरीके के वीडियोस के नोटिफिकेशन लगातार मिलते रहें। और दोस्तों यहाँ एक चीज़ और बता दूं, यहाँ ये जो पेपर में स्टैटिक चीज़ें पूछी गई हैं और करंट अफेयर्स जो पूछी गई है वो हमारी कोचिंग के द्वारा जो करंट अफेयर्स यहाँ पे डेली बनाई जाती है, प्रोवाइड कराई जाती है। हम आईएएस के भी जो महत्वपूर्ण आईएएस, पीसीएस इन एग्जाम्स के ओरिएंटेड हम यहाँ पे जीएस और करंट अफेयर्स पढ़ाते हैं, तो इसीलिए हमारी करंट अफेयर बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव होती है और ये सारे जो एग्जाम्स हैं इनकी करंट अफेयर इसमें कवर हो जाती है। तो यहाँ पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, जिससे आपको जो है हमारे इस तरीके के महत्वपूर्ण वीडियोज़ के नोटिफिकेशन लगातार मिलते रहें। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।